हेलो डियर स्टूडेंट्स, ज्ञान वो साधन है जिसके माध्यम से हम विभिन्न संस्कृतियों के बीच पुल का निर्माण कर सकते हैं। Welcome to Dominant Classes. Dominant Classes में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि आज का हमारा टॉपिक क्या है। देखिए, सबसे पहले जो डे फर्स्ट में मैंने आप लोगों को होमवर्क दिया था उसके आंसर्स यहाँ पे दिए हुए हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट पहले ले लीजिए और साथ ही साथ में इसको टैली ज़रूर कीजिएगा कि आपने जो आंसर किए हैं वो सही है या नहीं सही है। तो आप स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लीजिए, फिर हम टॉपिक अपना स्टार्ट करते हैं। ये भी आपका होमवर्क था पिछले वाले वीडियो में, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और टैली जरूर कीजिएगा। चलिए आज का हमारा टॉपिक अब शुरू करते हैं। हम इंग्लिश ग्रामर सीखें डे टू Zero Level से। आज का जो हमारा टॉपिक है यूज ऑफ Was Were है। वैसे तो आप सभी Was Were के बारे में जानते होंगे, बट आज मैं बहुत ही सरल तरीके से आपको सिखाऊंगा और वो भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ। तो चलिए बिना समय गंवाए अपने टॉपिक को हम लोग देखते हैं और समझते हैं। देखिए, सबसे पहले हम इसकी पहचान समझ लेते हैं कि इसकी पहचान क्या होती है। जिस वाक्य के अंत में था, थी, थे क्रियाओं में से कोई अकेली क्रिया हो तो अंग्रेजी बनाने के लिए Was Were में से कोई एक क्रिया का प्रयोग करते हैं। अकेली क्रिया का मतलब यह है कि इन क्रियाओं के साथ कोई और कार्यसूचक क्रिया ना हो। अब यहाँ पे कार्यसूचक क्रिया कोई और का मतलब क्या होता है, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया था। अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दे रहे हैं, आप जा करके वॉच कर लीजिएगा, आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ जाएगा, जो कि मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था। तो चलिए इसमें भी मैं थोड़ी सी चीज़ें आपको बता दे रहा हूं कि कार्यसूचक क्रिया क्या होती है। यहां पे देखिए बच्चों दिया हुआ है, मैं किताब पढ़ता था, तो पढ़ता और था दोनों एक साथ है। जाता और था, यानी मोहन बाजार जाता था मैं जाता और था, ठीक है। तुम अंग्रेजी बोलते थे, बोलते और थे। वह अंग्रेजी पढ़ती थी, पढ़ती और थी। मतलब कि मैंने बताया कि अकेली क्रिया क्या होती है, जब था, थी, थे अकेले हों, उसके साथ में कोई और वर्ब ना हो। लेकिन यहाँ पे देखिए था के साथ में पढ़ता एक वर्ब है, ठीक है, जाता के साथ में था एक वर्ब है, यानी था के साथ में जाता एक वर्ब है, थे के साथ में बोलते एक वर्ब है, थी के साथ में पढ़ती एक वर्ब है। तो दो दो क्रिया एक साथ आ रही है। तो यहाँ पे मैंने लिखा भी है, इसको मैं पढ़ के सुना देता हूँ आपको।
इन क्रियाओं में था, थी, थे अकेली क्रिया नहीं है, बल्कि इनके साथ में पढ़ता, जाता, बोलते, पढ़ती भी एक क्रिया है तथा साथ में जुड़ी हुई है, तथा साथ में जुड़ी हुई है। आई थिंक अब आपको समझ में आ गया होगा, जहां पे केवल था, थी, थे हो वहां पे हम वाज और वर का इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए अब अपने टॉपिक की तरफ और आगे बढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि वाज और वर का यूज हम किसके किसके साथ में करते हैं। अंग्रेजी अनुवाद करते समय आई, ही, सी, इट और अन्य एक वचनकर्ता के साथ वाज तथा we, you, they, these, those और अन्य बहुवचनकर्ता के साथ वर का प्रयोग करते हैं। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा और आप पहले से भी जानते होंगे। अब चलिए अगर स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो स्ट्रक्चर जो इसका बनता है वो चार तरीके से मैंने बनाया है यहाँ पे, अफर्मेटिव, निगेटिव, इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव निगेटिव। तो सबसे पहले स्ट्रक्चर को समझ लेते हैं। अगर स्ट्रक्चर आपके पास है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। सबसे पहले हम लिखते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वाज और वर में से कोई एक का इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद से अदर वर्ड का इस्तेमाल करते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस बनाने के लिए। अगर निगेटिव सेंटेंस बनाना है तो हम उसमें क्या करेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वाज वर में से किसी एक का यूज करेंगे, देन उसके बाद से नॉट का यूज करेंगे और उसके बाद अदर वर्ड लिख के फुल स्टॉप लगा देंगे। उसके बाद अगर इंट्रोगेटिव सेंटेंस की बात की जाती है तो was were according to the subject पहले लगा देते हैं, फिर सब्जेक्ट का यूज करते हैं, फिर अदर वर्ड का यूज करके क्वेश्चन मार्क का यूज करते हैं। और फिर लास्ट में इंट्रोगेटिव निगेटिव की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले वाज वर का यूज करेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट का यूज करेंगे, फिर नॉट का यूज करेंगे, फिर अदर वर्ड का यूज करके क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। आप इसका चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इस स्ट्रक्चर को जरूर याद रखिए क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग सारे सेंटेंसेस सॉल्व होंगे। देखिए अब यहां से हम लोग अपने टॉपिक को शुरू करते हैं अफर्मेटिव के एग्जांपल्स के साथ में। यहां देखिए एग्जांपल्स ऑफ अफर्मेटिव, मैंने एग्जांपल्स दिया हुआ है और साथ में लास्ट वीडियो के अंत में अगर आप देखेंगे तो आप बहुत सारा एक्सरसाइज मैंने दिया हुआ है जिसका आप घर बैठ के आंसर कर सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो अंत तक वीडियो में जरूर बने रहिएगा और देखते रहिए। देखिए यहाँ पे सॉल्व करते हैं। वह एक व्यापारी था, वह जो है यानी कि वो क्या है, एक सिंगुलर वर्ड है। सिंगुलर के लिए हम वहां पे किसका, वह का यूज करेंगे, ही का, और ही के साथ में क्या होगा, वॉज का इस्तेमाल करते हैं। तो ही वॉज और व्यापारी, व्यापारी को मर्चेंट कहते हैं, एक यानी कि अ, यानी कि आंसर में हम लिखेंगे he was a merchant, he was a merchant. Clear हो रहा है? आई थिंक समझ में आ रहा होगा आपको। फिर उसके बाद कह रहा है कि मैं गरीब था, मैं के लिए आई का यूज करते हैं और पास्ट में था के लिए वॉज का यूज करते हैं। गरीब का पुअर होता है, आई वॉज पुअर यानी कि मैं गरीब था।
यह एक चूहा था। आपको पता है कि हम ऐसे चीज़ों को इंडिकेट करने के लिए इट का यूज़ करते हैं, तो यहाँ सब्जेक्ट के रूप में इट है जो कि सिंगुलर है और वाज इसके साथ में पास्ट को इंडिकेट कर रहा है। It was और अ रैट यानी कि चूहा, it was a rat यानी कि यह एक चूहा था। तुम कमरे में थे, यू के साथ में वर का यूज करते हैं, यानी you were in the room. In the room का मतलब कमरे में, यानी कि ट्रांसलेशन इसका होगा तुम कमरे में थे का you were in the room. हम खुश थे, हम खुश थे यानी कि हम का सेंस जो हो जाएगा वो वी से होगा और वी के साथ में वर लगता है और खुश की इंग्लिश क्या होती है, हैप्पी होता है। तो यानी कि हम खुश थे, we were happy. वे अमीर थे, वे को इंग्लिश में दे कहते हैं, ठीक है, और दे के साथ में वर लगता है, ठीक है, और अमीर को रिच होता है। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे, वे अमीर थे, they were rich, they were rich. उसका बाद अगला सेंटेंस है फल ताजे थे। फल यानी कि जो फ्रूट्स की बात कर रहा है, तो the fruits were, the fruits were fresh, the fruits were fresh. आप यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। I think आपको समझ में आ रहा होगा कि कहाँ पे हम वाज का यूज़ कर रहे हैं, कहाँ पे वर का यूज़ कर रहे हैं। और मैंने स्ट्रक्चर में भी बता दिया था, उसके पहले जो मैंने प्रोनाउंस आपको समझाया है कि किसके साथ में किसका यूज़ करते हैं, आप बहुत अच्छी तरह उसको समझ गए होंगे। और उसको आप माइंड में भी रखिए ताकि आप सही तरीके से सही जगह पे सही वर्ब का इस्तेमाल कर सकें अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट। चलिए इसके आगे देखते हैं निगेटिव सेंटेंस। तो निगेटिव सेंटेंस में क्या होता है, ठीक है, हम नॉट का यूज करते हैं। तो स्ट्रक्चर मैंने पहले दे रखा है, अब मैं यहाँ केवल सेंटेंस आपको समझा रहा हूं। मैं गरीब नहीं था, ठीक है, I was not poor, I was not poor. वह ईमानदार नहीं था, he was not honest, he was not honest. वे चोर नहीं थे, they were not thieves, they were not thieves. अच्छा, कभी-कभी हमारे साथ में वाक्य में कभी नहीं होने पर, यानी कभी नहीं जब एक साथ होता है एक सेंटेंस में होने पर, नॉट के स्थान पर नेवर का प्रयोग करते हैं। यानी कि सेंटेंस में अगर कभी नहीं आ रहा है तो वहां पे हम नॉट का यूज नहीं करेंगे, बल्कि किसका यूज करेंगे, नेवर का यूज करेंगे। तो आइए जरा देखते हैं इस सेंटेंस को कि इसे हम कैसे बनाएंगे। देखिए सबसे पहले तो हम इसको देख लेते हैं, वह साहसी कभी नहीं था, वह साहसी कभी नहीं था, तो वह के लिए ही का यूज किया है, पास्ट में ही सिंगुलर है तो वाज सिंगुलर में आता है तो he was, और कभी नहीं आया तो कभी नहीं के लिए हम नेवर का यूज किए हैं, और साहसी को हम कहते हैं करेजियस, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा कि वह साहसी कभी नहीं था, he was never courageous, he was never courageous, ठीक है। उसके बाद से वे लापरवाह कभी नहीं थे, वे है यानी कि दे होगा और दे के साथ में पास्ट में वर लगता है, ठीक है, और कभी नहीं है तो नेवर हो जाएगा। लापरवाह को इंग्लिश में कहते हैं केयरलेस, ठीक है, तो इंग्लिश हो जाएगी they were never careless, they were never careless. मैं उदास कभी नहीं था, मैं के लिए आई का यूज करते हैं और आई के साथ में पास्ट में वास का यूज करते हैं, कभी नहीं के लिए नेवर और उदास के लिए सैड। तो मैं उदास कभी नहीं था, I was never sad, I was never sad.
आई थिंक ये भी आपको समझ में आया होगा कि कहाँ पे नॉट का यूज़ करेंगे और कहाँ पे नेवर का यूज़ करेंगे। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और नोट्स ज़रूर बनाइएगा। डे वन से अगर आप नोट्स बनाते हैं तो आने वाले कुछ ही दिनों में आपका जो ग्रामर है वो बहुत ही बेहतर हो जाएगा, बहुत ही अच्छा हो जाएगा और साथ ही साथ में आपको एक प्रॉपर नोट्स मिल जाएंगे। तो चलिए अगला टॉपिक देखते हैं। देखिए अगला जो हमारा है वो है examples of interrogative. Examples of interrogative. Interrogative का स्ट्रक्चर मैंने पहले दे रखा है, तो उसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, सेंटेंसेस को बनाए हैं और आपको दिखाएंगे कि कैसे ये बनता है। देखिए एग्जाम्पल में दिया हुआ है, क्या वह बूढ़ा आदमी था, क्या वह बूढ़ा आदमी था। जब कभी सब्जेक्ट से पहले क्या का यूज हो, जब कभी सब्जेक्ट से पहले क्या का यूज हो तो इसको एस नो की कैटेगरी में हम रखते हैं और इसमें जो हेल्पिंग वर्ब यूज किया गया होता है उसी को हम पहले रख देते हैं सब्जेक्ट से और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं, हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस बन जाता है। तो चलिए इसको अच्छे से और समझते हैं सेंटेंस के अकॉर्डिंग। देखिए पहला सेंटेंस कह रहा है, क्या वह बूढ़ा आदमी था, ठीक है, was he an old man, was he an old man. क्या मैं एक अध्यापक था, was I a teacher, was I a teacher. क्या वे नाराज थे, were they angry, were they angry. क्या वे खिलाड़ी थे, Were they players. क्या वह कंजूस था, Was he miser, कंजूस को माइजर कहते हैं। क्या तुम मक्खी चूस थे, Were you stingy, were you stingy. Stingy का मतलब मक्खी चूस होता है। आप यहाँ पे जो वर्ड मीनिंग नहीं जानते उसको राइट भी कर लीजिएगा ताकि आपको आगे उस तरह के सेंटेंसेस बनाने में कोई दिक्कत ना हो। तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। उसके बाद फिर हम अगला टॉपिक देखते हैं। देखिए अब यहाँ पे हम लोग जो सॉल्व करेंगे वो इंट्रोगेटिव निगेटिव को सॉल्व करेंगे, जिसका स्ट्रक्चर मैं पहले दे रखा है, ठीक है। इसके सेंटेंसेस को देखते हैं। क्या यह पपीता मीठा नहीं है। अब देखिए सब्जेक्ट से पहले क्या आया है और साथ में नहीं भी आया है, तो ऐसे सेंटेंसेस को इंट्रोगेटिव निगेटिव में रखते हैं और इसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, इसको बनाते हैं। तो चलिए सेंटेंस को देखते हैं। देखिए पहला सेंटेंस कह रहा है, क्या यह पपीता मीठा नहीं था। Was this papaya not sweet, was this papaya not sweet. क्या मैं एक नटखट लड़का नहीं था। Was I not an naughty boy, was I not an naughty boy. क्या वे सुनार नहीं थे। Were they not goldsmiths, were they not goldsmiths. क्या वह एक कुत्ता नहीं था। Was that not a dog, was that not a dog. I think आपको समझ में आ रहा होगा। स्ट्रक्चर से जरूर मिलाइएगा इसको, आपको बहुत ही अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। According to the structure sentence को बनाया गया है। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे पढ़ते हैं अपने टॉपिक को।
चलिए नंबर नेक्स्ट है examples of W S type. जिस तरह से इंट्रोगेटिव होता है उसी तरह से हमारा ये भी इंट्रोगेटिव में ही आता है, बट इसको हम क्या कहते हैं, डब्ल्यू एस टाइप कहते हैं। डब्ल्यू एस टाइप में क्या होता है, कौन, कहाँ, कैसे, क्यों, कब, ये सारे वर्ड जो होते हैं ये क्या होते हैं, बीच में आते हैं, यानी सब्जेक्ट के बाद आते हैं। तो ऐसे सेंटेंसेस को हम डब्ल्यू एस टाइप कहते हैं। तो चलिए हिंदी में मैंने लिखा है, इसको पढ़ लेते हैं। यदि वाक्य में कोई प्रश्नवाचक शब्द कब, कहाँ, कैसे, क्यों, कौन इत्यादि वाक्य के बीच में आए तो अंग्रेजी बनाने में सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड को लिखते हैं। यानी कि सबसे पहले किसको लिखेंगे, डब्ल्यू एच वर्ड को लिखेंगे, फिर उसके बाद इंट्रोगेटिव बेस को हम, ठीक है, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग लिख देते हैं, यानी सेंटेंस को। तो चलिए देख लेते हैं एग्जाम्पल के रूप में। देखिए सबसे पहले कह रहा है मैं कौन था, मैं कौन था, तो कौन की इंग्लिश जो होती है वो हु होता है। और उसके बाद मैंने बताया कि जो हेल्पिंग वर्ब यानी इंट्रोगेटिव वाला रूल होता है, तो सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब आता है। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, आई के साथ में वॉज लगता है तो वॉज को पहले कर दिया है और सब्जेक्ट के रूप में आई है, यानी कि हु वॉज आई, मैं कौन था। उसके बाद से मैं कहाँ था, सॉरी मैं कहाँ था, तो यहाँ पे देखिए जो सेंटेंस बता रहा है मैं कहाँ था, where was I, where was I. वह कमजोर क्यों था, क्योंकि इंग्लिश वाई होती है, वह कमजोर क्यों था, why was he weak, why was he weak. तुम अनुपस्थित कब थे, तुम अनुपस्थित कब थे, when were you absent, when were you absent. वे नाराज क्यों थे, why were they angry, why were they angry. I think आपको समझ में आया होगा। आप स्ट्रक्चर को फॉलो कीजिए, 100% श्योर है कि आपका एक भी सेंटेंस गलत नहीं होगा। और आपको अगर कोई दिक्कत हो रही है तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हमें किस तरह से प्रॉब्लम आ रही है, हम समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं, क्योंकि आप जो कमेंट्स करेंगे उससे मुझे पता चलेगा कि मेरे वीडियो बनाने से आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलिए नंबर अगला देखते हैं। देखिए यहाँ पे जो ये डब्ल्यू एस टाइप मैंने यहाँ पे समझा दिया है, तो उसके बाद से एक्सरसाइज होता है, और एक्सरसाइज मैं आप लोगों को इसलिए दे रहा हूँ ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। और ठीक है, जब आप आंसर करने बैठते हैं तो आपको सेंटेंसेस लिखने, पढ़ने और बोलने का भी एक्सपीरियंस होता है। तो इसीलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। इसको आप आंसरिंग करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपने कितना आंसर किया और कितना आपका सही है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे और भी एक्सरसाइज है, मैं अभी स्क्रॉल कर रहा हूं तो आपको मिलता है। इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको भी आपको सॉल्व करना है, क्योंकि आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा।
और प्यारे बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, समझ में आया हो और समझ में आता हो तो आप इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स इसका फ़ायदा उठा लें और इसका बेनिफिट्स लें। क्योंकि अगर आप किसी को शेयर करते हैं तो हो सकता है कि उसे इंग्लिश बिल्कुल भी नहीं आती हो और वो उम्र में काफ़ी बड़ा हो या फिर चाहे जिस भी लेवल का हो, ठीक है, उसे इंग्लिश या ग्रामर कुछ भी नहीं आता हो, तो कम से कम वो इस वीडियो के माध्यम से सीख सकता है। और मैं इसीलिए बहुत Zero Level से सिखा रहा हूँ ताकि कोई भी हो इसको सीख सके। तो आप लोग मेरा सपोर्ट कीजिए, मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा और नए नए ट्रिक के साथ में भी। अभी तो स्टार्टिंग है इसीलिए मैं कोई नया ट्रिक नहीं यूज़ कर रहा हूँ, बट आने वाले कुछ ही दिनों में मैं ट्रिक के साथ में आपके सामने वीडियो लेकर आऊँगा और आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से टीच करूँगा। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching my video. जय हिंद।